हेलो दोस्तों, मेरा नाम aslam ahmed है और आप सभी का स्वागत है CorelDRAW Essentials के इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे interactive fill tool के बारे में, जो आपके डिजाइनों में gradient और फिल इफेक्ट जोड़ने के लिए एक बेहतरीन टूल है। आइए जानते हैं इसके सब टूल्स और उनके इस्तेमाल के बारे में। Interactive fill tool. Interactive fill tool का उपयोग किसी भी ऑब्जेक्ट पर gradient या पैटर्न फिल जोड़ने के लिए किया जाता है। आप gradient के डायरेक्शन और कलर को इजीली एडजस्ट कर सकते हैं ताकि आपका डिजाइन और भी आकर्षक लगे। Features: gradient fill, linear, radial, conical जैसे अलग-अलग gradient टाइप्स चुन सकते हैं। पैटर्न फिल, ऑब्जेक्ट के अंदर पैटर्न्स फिल कर सकते हैं, जिससे डिजाइन में डेप्थ और टेक्सचर जोड़ा जा सकता है। सब टूल्स। स्मार्ट फिल टूल, यह टूल आपको किसी भी क्लोज्ड शेप में कलर भरने में मदद करता है। यह छोटे-छोटे गैप्स को भी इजीली फिल कर देता है, जिससे इंट्रिकेट डिजाइन्स बनाना आसान हो जाता है। दो, मैश फिल। यह एडवांस्ड टूल आपको ऑब्जेक्ट में मल्टीपल कलर पॉइंट्स ऐड करने की सुविधा देता है। इससे आप स्मूथ और रियलिस्टिक gradient इफेक्ट्स बना सकते हैं। खासकर थ्री डी इफेक्ट्स के लिए यह बहुत ही उपयोगी है। तो दोस्तों, इस टूल से आप अपने डिजाइनों में जान डाल सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको interactive fill tool को समझने में मदद मिली होगी। धन्यवाद और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।